नमस्कार दोस्तों, MK Sir Inspiration के एक और बेहतर वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर हम बात करें यूपी बोर्ड रिजल्ट के, तो क्लास ट्वेल्थ के बहुत सारे स्टूडेंट अब की बार अपने रिजल्ट से असंतुष्ट हैं, यानी वो अपने रिजल्ट से सेटिस्फाइड नहीं हैं, बिल्कुल भी नहीं हैं। क्योंकि हम बात करें तो आधे से ज़्यादा स्टूडेंट, यहाँ पर कोई पाँच दस हज़ार स्टूडेंट की बात नहीं कर रहे हैं, अधिकांश स्टूडेंट जो हैं वो अपने रिजल्ट को लेकर के बहुत ही परेशान हैं, क्योंकि जिस हिसाब से नंबर मिलना चाहिए था वो मिला नहीं। हमने भी देखा, हमने भी देखा और कुछ ऐसा देखने को सबके रिजल्ट में एक कॉमन चीज़ मिला, वो आपको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। इसलिए अगर आपके भी कम नंबर है तो डेफिनेटली इस वीडियो को पूरा देख लेना और आपको क्या करना है कि आपके भी नंबर बढ़ जाएं। अब पहले समझ लेते हैं कि सबसे ज़्यादा आपके नंबर किस में कम मिले हैं। तो दो ही सब्जेक्ट ऐसा है मेरे भाई, एक तो Physics हो गया और दूसरा हो गया Math। Physics और Math, ये दो सब्जेक्ट तो इस कदर से बच्चों को परेशान कर दिया कि इसमें तो ऐसा नंबर मिला है, Physics में तो 23 नंबर वाले इतने ज़्यादा स्टूडेंट हैं, साथ ही साथ ये हम कह सकते हैं कि 23 से 30 नंबर के बीच में ही अधिकांश स्टूडेंट, लगभग आधे, आधे से ज़्यादा स्टूडेंट इसके बीच में ही आपके मार्क्स हैं। एम आई राइट? क्या हम सही कह रहे हैं? और आपको भी कमेंट कर देना है कि आपके कितने नंबर, यानी हर सब्जेक्ट में कितने कितने नंबर हैं, वो आपको एक क्रम से मेंशन कर देना है, ठीक है ना। तो ये होता। और Math में हम बात करें दोस्तों तो 100 में ऐसा नंबर देखने को मिला है 50-55 के बीच में सारे स्टूडेंट लपेट दिए गए हैं। जबकि अब यहाँ से सबसे बड़ा क्वेश्चन आता है कि सर बोनस अंक वाला मैटर कहाँ गया? बोनस अंक तो हमको समझ में आया ही नहीं, बल्कि हमने तो 100 में 90 किया था, डेफिनेटली हम श्योर हैं, लेकिन 50-55 नंबर ही मिले हैं। या फिर हमने Physics में 70 में से 60 अटेम्प्ट किए थे और कैसे हमारा 23-24 नंबर बन रहा है? क्या बोल, बोर्ड वालों ने हमारे साथ मजाक किया है? तो देखिए यहाँ पर हो सकता है, इसलिए आपको हम सजेस्ट करना चाहेंगे कि आप लोग के लिए हम ये कहेंगे कि UP Board improvement exam जिसको कहते हैं री चेकिंग, है ना, री चेकिंग डेफिनेटली आप करवाएंगे मेरे भाई, आपको करवाना चाहिए। अगर आप श्योर हैं कि आपके नंबर अच्छे हैं, हमने इतना अच्छा परफॉर्म किया है, अच्छे से कॉपी लिखा है, उसके बावजूद हमारे इतने कम नंबर कैसे हैं, तो 100% हम आपको कहेंगे कि आप स्क्रूटनी का जो फॉर्म होता है उसको फिल कर दीजिएगा और अपनी कॉपी रीचेकिंग। चार्ज कितना होता है? पहले दोस्तों यहाँ से लगभग तीन सौ रुपये, साढ़े तीन सौ रुपये तक था, लेकिन इस बार कहा जा रहा है कि आपके जो पैसे हैं बढ़ाए जा रहे हैं वो एक सब्जेक्ट के पाँच सौ रुपये।
यानी आप जितने सब्जेक्ट को चेक करवाना चाहते हैं उतना पाँच सौ रुपये देना होगा, है ना। दो कॉपी चेक करवाना चाहते हैं तो एक हज़ार दीजिए, एक है तो पाँच सौ दीजिए, तीन है तो आप पंद्रह सौ, इसी तरह से। ठीक, अब बात आता है कि इसका फॉर्म कब आएगा, तो इसका फॉर्म जल्द ही आएगा क्योंकि स्क्रूटनी में देरी नहीं होती है और जो compartment exam होता है उसमें कुछ देरी होती है, क्योंकि ये रीचेकिंग का मैटर होता है, इसमें कुछ ज़्यादा झंझट नहीं होता है। आप इसमें आप अपनी कॉपी चेक करवा सकते हैं अगर आपको लगता है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट के Physics में बहुत कम नंबर आए हैं, है ना, वो प्रैक्टिकल की वजह से कुछ बढ़ गए हैं। बताइए सत्तर में तेईस नंबर, इक्कीस नंबर, बाईस नंबर और यहाँ से पच्चीस तीस नंबर के अंदर रह जा रहे हैं। पेपर हालांकि टफ था लेकिन इतना भी टफ नहीं था कि जो अच्छे स्टूडेंट हैं वो भी सत्तर में तीस ना कर सकें, चालीस ना कर सकें। तो डेफिनेटली आपको यहाँ से कॉपी रीचेकिंग करवानी चाहिए। तो उसका, उसकी का जो फॉर्म होता है वो जल्द ही आएगा, एक दो दिन में जैसे ही कोई अपडेट आता है हम आप तक श्योर है पहुंचा देंगे अपडेट। सो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्यार से एक लाइक भी कर देना और अपने दोस्तों तक वीडियो को शेयर कर दो मेरे भाई, क्योंकि अगर वो भी चाहते हैं एग्ज़ाम देना, यानी दोबारा अपनी कॉपी जांच यहाँ से चेक करवाना चाहते हैं, रीचेकिंग करवाना चाहते हैं, देन वो भी इजीली इसको कर सकें। क्योंकि आपके साल भर की मेहनत होती है, बावजूद उसके आपने अगर मेहनत किया है तो इतने कम सब में अच्छे नंबर आए हैं, तो Physics में अगर Math में हम बात करें पचास पचपन लेकर बैठे हैं तो ये तो नाइंसाफ़ी है ना। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट मज़ेदार टॉपिक के साथ। Love you, bye bye, take care. So हाँ, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि जैसे ही कोई अपडेट आए हम आप तक सीधे अपडेट को पहुंचा सकें।